नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर सतीजा, meri kheti sachi kheti में आपका स्वागत है। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने आज सुबह ही सैटेलाइट से एक जो तस्वीर जारी की है, ये इस तरह से है। क्या है कि भाई उनतीस तारीख को एक western disturbances ये जो है ना, ये जम्मू कश्मीर में पहुंच जाएगा। पहाड़ों पर जम्मू कश्मीर में उनतीस तारीख से थोड़ी सी रात से ही बूंदाबांदी शुरू हो जाएगी और ये तीस, इकतीस, एक अप्रैल तक हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ऊंचे पहाड़ों पर बर्फबारी हो सकती है। बारिश जो है ना, गतिविधियां शुरू हो जाएंगी, कहीं कहीं पर ओले भी गिर सकते हैं। उसका असर जो है ना क्या होगा कि तीस तारीख से पूरा पंजाब, पूरा हरियाणा और उत्तरी राजस्थान का कुछ पार्ट, उत्तरी मध्य प्रदेश, मध्य मध्य प्रदेश और कुछ जो है ना उत्तर प्रदेश का ये पार्ट पहाड़ों के साथ लगता लगता हुआ बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएंगी। तीस तारीख से इकतीस को तो ज़्यादा रहेगी इंटेंसिटी, एक तक भी हो सकती है ये। कहीं कहीं पर ओले गिर सकते हैं, तेज़ हवाएं चलेंगी। पहले ही फसलों का नुकसान जो है ना पूरे उत्तर भारत में, पूरे मध्य प्रदेश में यहाँ तक नुकसान हो चुका है। सरसों की फसल पर ज़्यादा नुकसान है। गेहूं में बीस से पच्चीस परसेंट तक का नुकसान हो चुका है, नीचे गिर चुकी है, पकने की अवस्था में है। जहाँ पर ओले गिरे हैं वहाँ पर सत्तर अस्सी परसेंट तक का नुकसान हो चुका है। सब्जियों की फसलें जो नई लगाई हैं उसमें बीमारियां घर कर गई हैं और ऊपर से ये बारिश की संभावना। राष्ट्रीय मौसम पूर्व अनुमान केंद्र ने अट्ठाईस तारीख को आज सुबह जो है ना एक बुलेटिन जारी किया है, ये एक अप्रैल तक जारी किया है। उसमें उन्होंने क्या बताया ये डिटेल में देखते हैं। एक टेबल के माध्यम से मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बड़ा करके दिखाता हूँ। पहले उत्तर प्रदेश का दिखाता हूँ। ये है ना अट्ठाईस उनतीस को ड्राई रहेगा, तीस तारीख से थोड़ी एक्टिविटी शुरू हो जाएगी, इकतीस तारीख को ज़्यादा संभावना है। स्कैटर्ड का मतलब होता है कि पचास एक परसेंट जगहों पर बारिश की संभावना हो सकती है। अभी उत्तराखंड में तो मैं बता चुका हूँ पहले, पहाड़ों पर काफ़ी ज़्यादा है बारिश की संभावना। अब आ गया ये हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली। हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली का तीस तारीख को स्कैटर्ड रहेगी, पच्चीस से पचास जगहों पर बारिश होएगी। वाइड स्प्रेड का मतलब सब जगह पर होएगी, सौ प्रतिशत, पचहत्तर से सौ प्रतिशत जगहों पर हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली में बारिश होएगी इकतीस तारीख को, फिर एक को कम हो जाएगी। सेम ही पंजाब में है, लेकिन पंजाब में क्या फ़र्क है, तीस तारीख को काफ़ी ज़्यादा पचास से पचहत्तर परसेंट जगहों पर बारिश की संभावना है और इकतीस तारीख को लगभग पचहत्तर से सौ प्रतिशत वाइड स्प्रेड है। ये नीले का मतलब यही होता है। हिमाचल प्रदेश में भी यही रहेगा। ये अट्ठाईस तारीख का नक्शा जहाँ पर सफ़ेद है, इसका मतलब ड्राई माने शुष्क रहेगा मौसम, हरे का मतलब कोई वार्निंग नहीं है। अब ये उनतीस का दिखा रहा हूँ, उनतीस का सिर्फ जो है ना ऊपर जम्मू कश्मीर में स्कैटर्ड है। उनतीस के रात से यहाँ पर थोड़ी सी एक्टिविटी शुरू होएगी। ये उनतीस की थोड़ी सी बारिश की संभावना जो है ना, थोड़ा सा यहाँ पर यह है कि अभी वेस्ट राजस्थान में थोड़ी सी एक्टिविटी रहेगी और गुजरात में रहेगी।
अब जो एक्टिविटी है वो जो 30 मार्च से शुरू हो जाएगी। Fairly wide spread F W S का मतलब ये होता है कि 50 से लेकर पचहत्तर परसेंट जगहों पर बारिश की संभावना है। इसमें पंजाब भी कवर हो गया है, मतलब 30 मार्च को पंजाब में काफ़ी हो सकती है। और ये जो हरियाणा में जो है ना 25 से 50 परसेंट जगहों पर कहीं कहीं पर हल्की फुल्की बूंदाबांदी शुरुआत हो सकती है 30 मार्च को। और उत्तराखंड में भी यही है, लेकिन पश्चिमी राजस्थान में भी यही दिखा रहे हैं, स्कैटर्ड दिखा रहे हैं, बाकी जगह पर आइसोलेटेड है। और हवाएं तो देखो जी, ये जो निशान आ गया है ये 30 तारीख का है, ये हवाएं तो हैं, ये सारे एरिए में चलेंगी, 30 से 40 किलोमीटर की स्पीड से हवाएं चलेंगी। मेन जो है बात, जो ज़्यादा नुकसान जो है forecast जो इकतीस मार्च का है, इसमें क्या है कि भाई हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में यहाँ पर तो है ही है, लेकिन यहाँ पर आप ये देख रहे हो कि ये जो पंजाब है, ये जो सारा पंजाब कवर है और ब्लू से है, पचहत्तर से सौ परसेंट जगहों पर बारिश, और ये हरियाणा में भी। लेकिन बाकी राजस्थान मध्य प्रदेश में आइसोलेटेड, मतलब पच्चीस परसेंट जगहों पर कहीं कहीं पर बूंदाबांदी हो सकती है। लेकिन उत्तर प्रदेश स्कैटर्ड में आ गया है, पच्चीस से पचास परसेंट जगहों पर पूरे उत्तर प्रदेश में बारिश की संभावना है। तो कहीं पर ओले भी गिर सकते हैं, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। ये इकतीस तारीख का मौसम है। हवाओं की गति यहाँ पर सारे भारत में, मध्य भारत में, उत्तर भारत में और पूर्वी भारत में हवाएं तेज चलेंगी। अब एक तारीख की तरफ बढ़ते हैं। हवाएं जो है तीस से चालीस की गति से चलेंगी। ये एक अप्रैल का आ गया। एक अप्रैल को काफ़ी हद तक मौसम साफ सा लग रहा है, लेकिन इधर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में थोड़ी सी एक्टिविटी चालू रहेगी। बाकी जगह पर ज़्यादा नुकसान की संभावना नहीं है। फिर ये पूर्वी भारत में नुकसान की संभावना, बारिश की संभावना है एक तारीख को।